दोस्तों ये मूवी और बहुत सारे मस्ट वॉच मूवीज और सीरीज सिर्फ नेटफ्लिक्स पर ही अवेलेबल है, मगर अनफॉर्चुनेटली नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एचडी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपए में, वो भी सिर्फ एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एचडी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपए में, वो भी पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
Subscribe कीजिए featflix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
The last days of American crime ये रिलीज हुई ऑल ओवर इंडिया में नेटफ्लिक्स पर 5 जून 2020 को और ये रिलीज हुई सिर्फ English लैंग्वेज में। मूवी अब वोपिंग ढाई घंटे की है, इसीलिए ये movie positive as well as negative point का बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है, जिसकी वजह से ना तो मूवी के अंदर आपका उतना इंटरेस्ट पैदा होता है और ना ही मूवी कहीं पर आपको बोर करती है। स्टोरी सेट है अमेरिका में, जहां पर एपीआई नाम की एक टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, जिससे इंसान के शरीर में इंस्टॉल करने के बाद कोई भी इंसान जुर्म यानी कि Crime नहीं कर पाएगा। करना चाहेगा तो भी ये टेक्नोलॉजी उसे ऐसा करने नहीं देगी। तभी एक बड़े Crime मॉब के बेटे केविन अपने पिताजी को कुछ प्रूव करने के चक्कर में हमारे लीड हीरो ग्राहम से टीम अप करते हैं, ताकि एपीआई चालू होने के पहले ये एक बहुत बड़ी रॉबरी कर सके, जो कि बेसिकली एक लास्ट रॉबरी होगी अमेरिका में, जिससे सब इन्हें याद करेंगे। और ऐसा करने के बाद ये अमेरिका से कनाडा भाग जाएंगे, जहां पर ये एपीआई टेक्नोलॉजी नहीं है। अब क्या ये लोग रॉबरी कर पाएंगे या नहीं, और क्या-क्या एक्शन सीक्वेंसेस देखेंगे हम इन्हीं सब के बीच में, और अनवांटेड सेक्सुअल सीन्स जिसकी बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी इस मूवी में। कुछ इसी स्टोरी पर फोकस करती है ये मूवी, जिसका नाम है the last days of American crime.
We'll all hurt the ones who try and love us.
First things first, movie के लीड एक्टर है Edgar Ramírez, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत ही अंडररेटेड टैलेंटेड एक्टर है, जिनकी बेहतरीन परफॉर्मेंसेस आप हैंड्स ऑफ स्टोन मूवी में देख सकते हैं। बाकी मूवीज जैसे Wrath of Titans, Zero Dark Thirty etcetera में भी एज अ साइड कैरेक्टर आपको इनकी एक्टिंग जरूर इंप्रेस करेगी। And once again I wish कि इनको एक बेहतरीन मूवी मिले जिससे इनकी एक्टिंग का टैलेंट खुलकर सामने आ सके और इनके करियर को एक किक स्टार्ट मिल सके। मूवी का ट्रेलर देखने के बाद में सिर्फ दो चीजों की वजह से मैंने इस मूवी को देखने का डिसाइड किया, और शायद आपने भी किया होगा। पहला तो इसके लीड एक्टर, और दूसरा क्योंकि ये मूवी एक साईफाई कुछ चीजें दिखाती है हमें, जैसे कि एक टेक्नोलॉजी फिक्स कर देंगे और उसके बाद में कोई भी Crime नहीं कर पाएगा। सो, एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था। और ऐसी टेक्नोलॉजी आने के बाद में भी कोई रॉबरी प्लान कर रहा है तो एक तरीके से और भी इंटरेस्ट हमारा मूवी में आ जाता है। तो ऑब्वियस था कि ट्रेलर देखने के बाद में ये मूवी तो देखनी बनती ही थी, मगर मूवी में यहीं पर इशू हो गया। मूवी साईफाई टाइप लगती है, मगर ऐसा कुछ भी हम मूवी में देखते ही नहीं। बस कुछ कांपते हुए लोग जो Crime नहीं कर पा रहे हैं, बस यही देखते हैं। So we get disappointed there. एक रॉबरी बचती है जो कि अगेन देखने में हमें डिसअपॉइंटिंग लगती है, क्योंकि ये एक प्लान रॉबरी नहीं होती, बस कुछ लोग घुसते हैं और चोरी करने की कोशिश करते हैं। एंड अगेन क्योंकि दो लोग जिन्होंने रॉबरी को प्लान नहीं किया है, एक हाईली सिक्योर्ड बिल्डिंग में घुसकर रॉबरी करने की सोचते हैं, और आगे जो होता है वो थोड़ा सेंस नहीं बना रहा था, उसकी वजह से कहीं ना कहीं हमारा मूवी में इंटरेस्ट खत्म हो रहा था। एक चीज़ का मैं इस मूवी को ज़रूर क्रेडिट दूंगा कि देखिए हर एक चीज़ प्लान नहीं की जा सकती। नॉर्मली मैं ये मानता हूँ कि कोई भी चीज़ अगर आप प्लान करेंगे ना तो वो कभी होती ही नहीं है। और नॉर्मली बहुत सारे मूवीज़ में हमने देखा है कि हर एक चीज़ प्लान करके परफेक्टली एग्जीक्यूट करते हैं, कोई भी गलती नहीं होती, छोटी मोटी गलती होती है, but you know in the end वो लोग जो काम करने जाते हैं वो हाईली प्लान्ड तरीके से कर लेते हैं। बट वहीं पर ये मूवी कुछ भी प्लानिंग नहीं दिखाती, बस दिखा दी कि दो नॉर्मल बंदे हैं जिनके पास में कोई भी साधन वगैरह नहीं है, बस बिल्डिंग में घुसकर किसी तरीके से एक रॉबरी करना चाहते हैं। और यहीं पर मूवी को मैं क्रेडिट दूंगा क्योंकि दो लोग जब कोई प्लान्ड रॉबरी नहीं करते हैं तो उसके अंजाम क्या होते हैं ये इस मूवी ने दिखाया है। तो जैसा कि मैंने कहा कि मूवी एक बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है positive as well as negative points की, तो इसीलिए ढाई घंटे की होने के बावजूद भी इतनी सारी चीज़ें मूवी दिखाती है कि हमारा कहीं ना कहीं इंटरेस्ट मूवी में बना रहता है। एक और मूवी का डिसेंट पॉजिटिव पॉइंट था जहां पर हमें कुछ कार चेसिंग एक्शन सीक्वेंसेस देखने को मिलते हैं, जो कि बेसिकली आप एक नाइनटीन नाइंटीज़ की मूवी के साथ में कंपेयर कर सकते हैं, बट क्योंकि अब उस तरीके की हम एक्शन नहीं देखते तो जब ये कार चेसिंग सीक्वेंसेस मैंने देखे इस मूवी में एक अलग सा एहसास हो रहा था, but it felt good. So ये भी देखना अच्छा लगा कि मूवी ने साईफाई होने के बावजूद, एक रॉबरी होने के बावजूद भी कुछ ओल्ड क्लासिक एक्शन हमें दिखाया। इन दी एंड अगेन इस मूवी को मैंने तीन टुकड़ों में देखा, तो आप अंदाजा लगा ही सकते हैं कि किस लेवल की इंटरेस्टिंग थी ये मूवी। बट स्टिल अगर मेरी माने तो एक टाइम वर्थ वॉचेबल है ये मूवी। साईफाई नहीं है, एकदम हाई फाई रॉबरी नहीं है, इसके लिए आप मत देखना, but still again worthwhile one time watchable है ये मूवी। तो दोस्तों इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं इस मूवी को रेट करूंगा अब 5.5 आउट ऑफ 10। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू नेटफ्लिक्स की movie the last days of American crime का। अगर आपको हमारे ऐसे movie reviews, series reviews, Netflix, Amazon, Hotstar, Alt Balaji, Voot, YouTube premium offers अगर पसंद आते हैं और ऐसे ही ऑफर्स से अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। You all have a safe day.